तू लगन हाथ धोए के हमारे पीछे पड़ गेले हौ, हमार दियो देवरानी हाथ धोए के। अगर हमार होखे वाला बच्चा के अब की बेर अगर कुछ भे गई, कुछ भी भे गई तो तू दियो हमारे देवरानी के हम छोड़ब नहीं। हमार भी नाम जुगुर छल्ला है, सुन लियो तू लोगन। जब से हमारा बच्चा हमारे पेट में रुकले है तब से खाली हमरा के टोचर करता हमारे टोचर कि कहाँ से मुंह काला करवाए के अइले ही। अरे बच्चा हमार केकर है, हैं हमार दूल्हा नहीं के, निमकी के पापा नहीं के, जब हम कहीं और जाइब मुंह काला करे, हैं तू लोगन के बोल बोल के हम थाक गेली, लेकिन नहीं मानलू नहीं।
अच्छा ये बात है, तो जब आपका बच्चा जब जेठ जी का ही है तो फिर इतना चिढ़ क्यों रहे हैं आप? आसानी से, आसानी से डॉक्टर जी से चेक करा के और हम लोग को बताइए ये बच्चा है किसका। हम लोग को तो शक है, समझे? अब तो और ज्यादा शक हो गया। हमको तो पूरा विश्वास है ये बच्चा जेठ जी का हो ही नहीं सकता। अगर जेठ जी का होता तो इतना चिढ़ किस बात का? ये तो आसानी से चेकअप करवा लेती डॉक्टर जी से और डॉक्टर जी बता देते किसका बच्चा है नहीं बच्चा है। तो इतना गुस्सा होने की जरूरत ही नहीं था इसमें।
तू लगन हमार पे इतना बड़ा इंजाम लगाइले हौ नु, याद रखियो तू लगन भी कबो माँ बनबू नहीं कि नहीं बनबू, ऐसने रहबू हैं। तब हमहू, तब हमहू कहम कहाँ से तू लगन मुंह काला करवा के अइले हौ। आज हमार पे इतना बड़ इल्जाम लगावत हियो तो तू लगन पर भी हम लगाए सकीला।
या निमकी के अम्मा इतना गुस्सा ना हो, हमार होखे वाला जे बबुआ है नु उकर में असर होई। अब डॉक्टर लगे आइए गेले ही, अब डॉक्टरे बताई कि पेट में जे हमार मेहरारू कर पेट में बबुआ है वो केकर है।
डॉक्टर साहब तनी जल्दी से चेक करके बताई, हमारे घर में बहुत महायुद्ध हो गए है कि हमारे जुगुर छल्ला पुतहिया कर पेट में केहू और कर बच्चा है। चेकअप करके बताई डॉक्टर साहब।
अरे आप लोग का हमको समझ में नहीं आ रहा है, आखिर ये बच्चा आपका घर का है तो आप लोग आपका घर का बच्चा है वो मानने के लिए तैयार क्यों नहीं है? का बताएं डॉक्टर साहब, हमारे घर में नु हमारे मेहरारू से जले वाला बहुत कोई हवन, वह खातिर इतना आफत मचल है हमारे घर में।
जेठ जी ज्यादा आप बोलिए मत, हम लोग जुगुर छल्ला दीदी गांव के गंवारन से कोई जलता नहीं है, समझे? बस हम लोग को पता लगाना है ये बच्चा है किसका। ये तो इतना दिन से मायके में रहती थी, अचानक माँ कैसे बन गई?
या निमकी के बापा इहर हट्टी निहर जाहिल लगन से मुंह ना लड़ा निमकी के बापा। अभी डॉक्टर लगे अइले ही, अब डॉक्टरे बताई के करी बबुआ है नहीं है। डॉक्टर साहब अब रवे हमरा के इतना बड़ आफत से बचाए सकीला, नहीं तो हम हमारे देवरानी लोगन के कैसे समझाई कि हम ई बच्चा केहू के नहीं है, केहू से मुंह काला करवाए के हम नहीं खियाइले।
अरे मेरे पास हर एक चीज का उपाय है, आप चिंता मत करिए। आपका पेट में बच्चा है, इतना चिंता करेंगे ना अगर आपका घर वाला इतना परेशान आपको करेंगे ना तो ये बच्चा में असर होगा। फिर ये बच्चा अगर पैदा भी हो जाएगा ना तो दिमाग से कमजोर, अच्छा स्वस्थ बच्चा नहीं होगा।
बहुत अच्छा, हम लोग इतना परेशान करेंगे, इतना परेशान करेंगे ना कि जुगुर छल्ला दीदी का जो ये बच्चा होने वाला है ना, वो पागल पैदा होवे, पागल। डॉक्टर बाबू कुछ भी करी, कुछ भी करी, ये जब की बार हमारे जो पोता आवे वाला है ना, ओकरा के कुछ ऐसा नहीं होवे के चाहिए, बहुत बढ़िया से पैदा होवे के चाहिए। डॉक्टर बाबू हमारे जुगुर छल्ला पुतैया टेंशन ना ली, बस चेकअप करके बताई रवा सब कुछ बढ़िया बढ़िया।
अरे अम्मा जी, मेरे तरफ से तो कोई दिक्कत ही नहीं है। ये जो प्रेग्नेंट महिला है ना, उसको तो आपका घर वाला ही इतना परेशान कर रहे हैं कि डिप्रेशन में चली जाएगी, फिर इसका जो होने वाला बच्चा है वो अच्छा स्वस्थ तेज कैसे होगा? नहीं हो सकता है, क्योंकि जिसके पेट में बच्चा है वो खुद ही डिप्रेशन चिंतित में रहेगी तो बच्चा थोड़ी स्वस्थ होगा।
बहुत अच्छा, बहुत अच्छा, ये तो सुन के एकदम खुशी ही लग गया मन में।
ये निमकी के अम्मा, डॉक्टर बाबू का कहता है? हाँ, झूठ मूठ के चिंता करत ही तू तो।
का बोली निमकी के पप्पा, हमरा के कुछ नहीं के बोले, बस डॉक्टर बाबू को बोली जल्दी से टेस्ट करके बताइयन कि आखिरी बबुआ के कर है।
हाँ डॉक्टर बाबू, जल्दी से जल्दी से टेस्ट करके बता दी। अरे तो इतना हड़बड़ाने से थोड़ी ना होगा, और सिर्फ जिसके पेट में बच्चा है उसका तो सिर्फ टेस्ट नहीं ना होगा, जो इस बच्चा का बाप है उसको भी टेस्ट करेंगे, तभी जाके पता चलेगा ना। दोनों को टेस्ट होगा, लड़का लड़की दोनों का, तभी जाके पता चलेगा ये बच्चा किसका है।
का? तब तो डॉक्टर बाबू निमकी के पापा के भी हॉस्पिटलवा में एडमिट होवे के पड़ी का?
हाँ, जो आपके हस्बैंड है ना, उनको भी हॉस्पिटल में एडमिट होना पड़ेगा, तो ही ना हम दोनों को चेक करेंगे, तभी तो पता चलेगा।
अब आ गया जेठ जी समझ में? हाँ, अब होइए अभी एडमिट, तभी तो रिपोर्ट आएगा सही सलामत। ई बुढ़ापा उमरिया में हमरा के का का दिनवा देखे के पड़त रहे, ई दिनवा देखे से पहले हम मर काहे नहीं गईनी।
हम का करी अम्मा, हमार दोष है, ई दिनवा देखावे कर पीछे हमारे दियो देवरानी के हाथ है, हम कुछ नहीं की कैले।
डॉक्टर बाबू बताइए, हमरा के कब और कौन समय में एडमिट होवे के पड़ी? कौन समय और कब का मतलब क्या है? जब इसका रिपोर्ट चाहिए ही जल्द से जल्द, तो आज अभी इसी वक्त हो जाइए एडमिट। अच्छा, अभी इसी वक्त डॉक्टर साहब? हाँ हाँ, लेट मत करिए, लेट करने से फायदा क्या है? हमको तो आपको सही रिपोर्ट देना है, जितना जल्दी आप करिए।
अब लग रहा है जेठ जी को भी लग रहा है कि ये झूठ है, उनका बच्चा तो है नहीं, तो लग रहा है जेठ जी भी डरे जा रहे हैं। वही तो बात है, बहुत मम्मी जी और जुगुर छल्ला दीदी बहुत लाड जताए जा रहे थे, पोता आएगा लड़का होगा, बाप रे बाप, दोनों सास बहू का तो क्या खुशी था। अब लग गया ना खुशी में ग्रहण। अब बताइए टेस्ट करके थोड़ा हम लोग भी जाने आखिर ये बच्चा है किसका। तू लोगन हर हट्टी हर जाहिन हॉस्पिटलवा में भी आके अपने छोट जतिया वाला लत दिखाई देलू। हाँ, नहीं सुधरबू, नहीं सुधरबू तू लोगन, हमरा से बहुत बड़ गलती भे गई कि तू लोगन पर हम इतना विश्वास करत रही। नहीं, हमरा के नहीं करे के रहे विश्वास तू लोगन पर। अच्छा, हम लोग अब कौन सा ऐसा गुनाह कर दिए जो आपको इतना हम लोग पे दिक्कत लग रहा है मम्मी जी? तू लोगन हर हट्टी हर जाहिन हमार घर के इज्जत नहीं रख लू, एकदम नहीं, एक पैसा के इज्जत नहीं रख लू तू लोगन हमार घर कर। अच्छा, पोता आएगा पोता आएगा, ये नहीं सोचना है कि पोता आएगा कहाँ से, बहू तो साल भर से मायके में रहती थी, अचानक आखिर बहू के पेट में बच्चा आया कैसे, वो पता नहीं लगवाई।
अम्मा जी बस करी, अब हमरा के सुनल नहीं खे जात। टेस्ट होखे दी, दूध के दूध पानी के पानी डॉक्टर साहब करी दी। हमरा के और हमारे देवरानी लोगन के बतवा नहीं सहाता है अम्मा जी। हमारे दियो देवरानी के नु जलन भे गए है, जलन कि अब की बेर हम लइका के पैदा करे वाला ही वह खातिर।
हम लोग को जलन उलन हुआ नहीं है, हम लोग क्यों जलेंगे आपसे? क्या आप लड़का पैदा कर सकते हैं तो क्या हम लोग नहीं कर सकते हैं? हम लोग भी मम्मी जी को पोता दे सकते हैं, तो देवत काहे नहीं खो हमरा के पोता? हाँ खाली बोलबो, हमारा जी एकदम बैठल जाता है पोता खातिर, तब तो पोता देवत नहीं खो। अच्छा मम्मी जी आप हड़बड़ाइए नहीं, आपको अगर जुगुर छल्ला दीदी पोता नहीं दे सकती है ना, हम दोनों देवरानी में से तो जरूर जरूर आपको पोता देंगे। आपका बेटा लोग को हम लोग विदेश से बुला रहे हैं। हमारे बेटा लोगन के चुपचाप विदेशों में काम करे दा तू लोगन, उ लोगन के छेड़ी छाड़ के परेशान नहीं करे करा, जान लो ना तो एक ठीक ना होई। अब तो हो नहीं सकता, आपका बेटा लोग को आना पड़ेगा तो आना पड़ेगा गांव। बहुत वो लोग विदेश में कमा के पैसा भेजते हैं और आप ऐश करते हैं ना, अब नहीं।
तू लगना बस करबू बस, जे फैसला करे लाइले हाउ हॉस्पिटल उ फैसला करो। हाँ एकदम गुलगुलिया का घर बनाए के रख देले हाउ, जहाँ जाती तहे खाली लड़ाई लड़ाई लड़ाई। केहू कर आवे से मतलब है, पोता मिले से मतलब है अम्मा के, बस अम्मा का अरमान है मरे से पहले पोता खिलाए कर कोई भी दे दी, ज्यादा हमरा के परेशान नहीं करो जान लो।
बाप रे बाप, ये तो हद से भी बेकार परिवार है। आज तक हम डॉक्टर बन के इतना उम्र हो गया, आज तक ऐसा परिवार हम नहीं देखे थे रे बाप। जल्दी करिए जल्दी करिए, दोनों को एडमिट हो जाइए, हम टेस्ट करके आप लोग की रिपोर्ट कल दे देंगे।